हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका फिर से एक बार नई वीडियो में। मेरा नाम है विशाल और आज हम बात करने वाले हैं नई मैसेजिंग ऐप जो कि है सिग्नल, इसके बारे में। व्हाट्सएप की प्राइवेसी पॉलिसी चेंज होने के बाद काफ़ी सारे यूज़र्स ने जो है व्हाट्सएप को थोड़ा सा बॉयकॉट कर दिया है और जो नई मैसेजिंग एप्लीकेशन है सिग्नल, इसको यूज़ कर रहे हैं। तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि signal app में लॉक कैसे लगा सकते हैं। Signal app एक व्हाट्सएप की तरह ही मैसेजिंग ऐप है और बहुत ही सिंपल सी है, काफ़ी सिंपल यूज़र इंटरफेस है इसका यूज़ करने के लिए। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि signal app में ऐप लॉक कैसे लगाया जाता है। दोस्तों, signal app मैंने भी इंस्टॉल कर ली है और इस ऐप को लॉक करने के लिए हम जाएंगे सबसे पहले signal app में। यहाँ पर signal app ओपन करनी है और यहाँ पर आपको तीन डॉट्स दिखेंगे या तो यहाँ पर आपकी प्रोफाइल दिखेगी, आप कहीं पर भी क्लिक कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर तीन डॉट्स पर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, सेटिंग के ऑप्शन पर हम क्लिक कर देंगे। यहाँ क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर प्राइवेसी का ऑप्शन देखने को मिलता है और यहाँ पर पहला ही ऑप्शन मिलेगा स्क्रीन लॉक। ये जो है ये अभी ऑफ है, आपको इसे कर देना है ऑन। जैसे ही आप इसे ऑन करेंगे हम जाएंगे बैक और आप देखेंगे कि अब भी जो है ये ऐप लॉक नहीं हुई है। आपको चलना है बैक और नोटिफिकेशन पैनल में आप देखेंगे यहाँ पर नोट आपको देखने को मिल रही है सिग्नल इज़ अनलॉक. तो यहाँ पर एक छोटा सा एरो दिख रहा है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे और लॉक सिग्नल के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप इसे क्लिक करेंगे, अब हम इस ऐप को ओपन करके देखेंगे तो यहाँ पर आपको fingerprint मांगा जा रहा है। तो यहाँ पर मैं fingerprint लगा देता हूँ। जैसे ही fingerprint लगाएंगे ये जो एप्लीकेशन है ओपन हो जाएगी। आपको फिर से जब भी इसे लॉक करना है तो आपको नोटिफिकेशन पैनल में जाकर यहाँ पर क्लिक करना है और लॉक सिग्नल को क्लिक कर देना है। तो ये जो एप्लीकेशन है आप देख सकते हो लॉक हो जाती है। तो दोस्तों इस तरह से आप signal app को लॉक और अनलॉक कर सकते हो बड़ी ही आसानी से। तो उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो यार लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं बहुत ही जल्द नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।